श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फाल्गुन का महीना शुरुआत होने जा रहा है और फाल्गुन महीने की शुरुआत में ही प्रथम दिन सोमवार का पड़ रहा है। सोमवार के दिन अगर आप फाल्गुन महीने में यह उपाय करते हो तो जो मांगोगे वह आपको मिलता ही मिलता है। तो बहुत अच्छे उपाय है, गुरुजी पंडित जी द्वारा बताया गया उपाय विशेष है। इन उपाय को आप इन उपायों में से कोई एक उपाय भी अगर आप कर लेते तो आपके सारे मनोरथ पूरे हो जाते हैं। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है moditi official चैनल पर। अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम फाल्गुन महीने में मंत्र का दान तो अवश्य कीजिएगा। पहला उपाय, अगर आपने पशुपतिनाथ व्रत भी करे हैं और अभी तक आपकी मनोकामना पूरी नहीं हुई हो, आपने बहुत प्रयास कर लिया, बहुत प्रयत्न कर लिए पर आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, पशुपतिनाथ व्रत भी कर चुके हैं, तो आप क्या करें, इस उपाय को नियम से करें। सोमवार के दिन क्या करेंगे, तीन दीपक बनाएंगे। जी हाँ, तीन दीपक गोल बाती के आटे के बनाइएगा और आपको क्या करना है, इन तीन दीपक को अलग अलग वृक्षों में लगाना है। तो पहला दीपक आप लगाओगे बेलपत्री के वृक्ष में, दूसरा दीपक आप लगाओगे पीपल के वृक्ष में और तीसरा दीपक आप लगाओगे आंवला के वृक्ष के नीचे। तीन दीपक pradosh काल के समय आप लगा के देखिए सोमवार के दिन, आप देखेंगे आपने आपने जो उपवास रखे पशुपतिनाथ के, अगर वो किसी कारणवश गलती हुई, मिस्टेक हुई है, वह भी सुधर जाएगी और धीरे धीरे बाबा आपकी मनोकामना पूरी करेंगे ही करेंगे। दूसरा उपाय, गुरुजी ने कहा कोई मनोकामना आपकी पूरी नहीं हो रही है और बाबा के मंदिर, आप महादेव के मंदिर कोई मनोकामना लेके जा रहे हैं तो सोमवार के दिन या तो बेल का फल या नारियल या धतूरा, तीनों में से कोई एक वस्तु आप लेके जाइए बाबा के मंदिर अपनी मनोकामना को बोलकर और बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करके आइए। आप देखिएगा वह मनोरथ आपकी पूरी होगी ही होगी, आपकी प्रार्थना बाबा तक पहुंचेगी पहुंचेगी। तीसरा उपाय, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि किसी कारणवश आपके किसी कार्य में बाधा आ रही है, आप बहुत प्रयास कर चुके हो पर वह कार्य आपका पूरा नहीं हो पा रहा है, कार्य शुरुआत करते हो बीच में अटक जाता, पूर्ण नहीं हो रहा है, तो क्या करोगे, एक सौ आठ चावल के दाने लीजिएगा। जी हाँ, घर से ही चावल के दाने गिन लीजिएगा, कितने लेना है, एक सौ आठ चावल के दाने। और महादेव के मंदिर जाइए सोमवार के दिन और सोमवार के दिन जाकर उन एक सौ आठ चावल के दानों को महादेव की सबसे छोटी पुत्री, जहां पर माँ अशोक सुंदरी का स्थान होता है, कहाँ पर होता है अगर नहीं पता तो आप वीडियो में देख लीजिएगा, जहाँ से जल बह के जाता है, बीच में एक मोटी सी लाइन होती है, यहाँ पर एक सौ आठ चावल के दाने आपको समर्पित कर देना है अपने मनोरथ को बोलते हुए, मनोकामना को बोलते हुए। यकीन मानेगा जो भी अटका हुआ कार्य है वह आपका अवश्य पूरा होगा ही होगा। चौथा उपाय, अगर विवाह नहीं हो रहा है, विवाह के लिए अगर आप महादेव को जल समर्पित कर रहे हो तो विवाह के लिए अगर जल समर्पित करते हो तो आशुतोष महादेव का नाम लेकर एक लोटा जल समर्पित करो। और अगर रोग मुक्ति के लिए महादेव को जल समर्पित कर रहे हो तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए जल समर्पित करो। इस बात का अवश्य ध्यान रखें।
पांचवा उपाय, कर्जा बहुत अत्यधिक बढ़ गया है, आप परेशान हो गए हो, कर्जा समाप्त नहीं हो रहा है, तो कर्जा मुक्ति का केवल एक ही उपाय ऐसा है जो कभी विफल नहीं होता है, सफल होता ही होता है। क्या करोगे, एक लोटा जल लोगे, ठीक है, एक लोटे जल में एक लौंग डाल लीजिएगा आप। जी हाँ, एक तांबे के लोटे में एक लौंग डालकर आपको वटकेश्वर महादेव का नाम लेना है और वटकेश्वर महादेव का नाम लेकर वट वृक्ष के नीचे आपको समर्पित कर देना है। अगर कोई शिवलिंग रखा हुआ है तो उसके ऊपर समर्पित कर दीजिए, और शिवलिंग नहीं रखा हुआ है तो आप जो जड़ होती है वहां पर एक लोटा जल लौंग डालकर समर्पित कर दीजिए। और अगर शाम के समय आप जा सकते हो वटकेश्वर वृक्ष के पास, तो शाम के समय एक दीपक प्रज्वलित करके बाबा को एक लौंग समर्पित कर दीजिए। धीरे धीरे आपका कर्जा समाप्त तो हो ही जाएगा। छठा उपाय, पांच उपाय आप नहीं कर पाओ तो छठा उपाय नियम से करो। सोमवार के दिन, वैसे आप सभी को इस उपाय के बारे में पता होगा पर आप लोग नहीं करे होंगे अभी तक। अगर करें तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करा तो जरूर कीजिए। कोई आपका ऐसा लक्ष्य है जो पूरा होना चाहते हो, आपकी पूरा हो जाए, पर वह लक्ष्य आपका, वह मनोकामना आपकी पूरी होती ही नहीं होती है। सरकारी नौकरी की कामना है, नौकरी अच्छी कंपनी में लग जाए, प्रमोशन हो जाए, या फिर बच्चों का विवाह हो जाए, कोई भी ऐसी मनोकामना है आपकी जो पूरी होती नहीं है, आप परेशान हो गए हो, तो एक नियम से सोमवार के दिन आप क्या करो, एक बेलपत्री लो और उस बेलपत्री की बीच वाली पत्ती पर शहद लगाओ। जी हाँ, बेलपत्री की बीच वाली पत्ती पर शहद लगाओ। शहद लगाकर आपको समर्पित चिपकाना है शिवलिंग के ऊपर। पर आपको नाम क्या लेना है, कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना। और जब चिपकाएंगे तो डंडी जो होगी बेलपत्री की वो नीचे की ओर आएगी और जो चिकना भाग होगा उस पर आपको शहद लगाना है और ऐसी कैसी शिवलिंग के ऊपर आपको चिपका देना है। और फिर सीधा हाथ उस बेलपत्री के ऊपर रखना, अपनी मनोकामना बोलना, कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण करना, फिर उस हथेली को शिवलिंग के ऊपर से, बेलपत्री के ऊपर से हटाना। लेकिन मानिएगा यह उपाय आप जरूर करो नियम से, सोमवार सोमवार करके देखना। फाल्गुन का महीना है, आपके मनोरथ सारे पूरे होंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।